એક્ટિવિટી 8. તમારા શિક્ષક રમાડે તે રીતે ગેસિંગ ગેમ રમત રમો. आपके टीचर जिस तरह से आपको खिलाते हैं उस तरह से आपको गेसिंग गेम खेलना है। શિક્ષક મિત્રો એક વિદ્યાર્થીને બીજો એક વિદ્યાર્થી વર્ગખંડની બહાર લઈ જઈ કોઈ ક્રિયા કરવાનું કહેશે. टीचर मित्रों, एक विद्यार्थी दूसरे विद्यार्थियों को क्लासरूम से बाहर ले जा करके कुछ एक्शन करने के लिए कहेगा। તે ક્રિયા કરશે और जिसको कहेगा वह वह एक्शन करेगा। પછી વર્ગની અંદરના વિદ્યાર્થીઓએ તેણે શું કર્યું તે ધારશે। उसके बाद जो क्लासरूम के अंदर बैठे हुए स्टूडेंट हैं वे बताएंगे कि उसने क्या किया है। તેની ક્રિયા જોનાર ધારણા સાચી છે કે ખોટી છે। अब जो उसने किया है, जो उसने बताया, वो सही बता रहा है या गलत बता रहा है, वह बताएंगे। किस तरह से करना है इसको देखते हैं। આ પ્રકારનો સંવાદ થશે। इस प्रकार से डायलॉग होगा। વર્ગની અંદરના વિદ્યાર્થી, क्लासरूम के अंदर का जो स्टूडेंट है वो कहेगा, डिड ही डांस, क्या उसने डांस किया? अब जिसने उसको देखा होगा उस क्लासरूम के अंदर वो बोलेगा, नो ही डिडंट, नहीं उसने नहीं किया। दूसरा स्टूडेंट पूछेगा, डिड ही जंप, क्या उसने जंप किया? तो जिसने देखा होगा स्टूडेंट ने वो, वो बोलेगा, यस ही डिड, हाँ उसने जंप किया। तो इस तरह से डायलॉग करना है। जैसे कि मैं कुछ डायलॉग आपके सामने बोल रहा हूँ, उसको आप अच्छी तरह से समझ लीजिएगा। क्या तुमने खाना खाया? Did you eat the food? अगर आपने खाना खाया तो आप क्या कहेंगे? Yes I did, yes I did, हाँ मैंने खाया। और अगर आपने खाना नहीं खाया है तो आप आंसर क्या देंगे? No I didn't, no I didn't, नहीं मैंने नहीं खाया। दूसरा देखते हैं, क्या उसने काम किया? क्या उसने काम किया? Did he work, did he work. अगर उसने काम किया होगा तो आंसर क्या मिलेगा? हाँ उसने काम किया, yes he did, yes he did. अगर उसने काम नहीं किया तो आंसर क्या मिलेगा? No he didn't, no he didn't. तो इस तरह से आपस में डायलॉग करना है और इस सिंपल पास्ट टेंस में किस तरह से क्वेश्चन का आंसर देना है ये आपको सीखना है इसके जरिए।
एक्टिविटी 9. નીચે ડૉક્ટર સ્મિતા અને મનોજભાઈ સરપંચની એક દિવસના કાર્યોની માહિતી આપી છે તે વાંચો। नीचे डॉक्टर स्मिता और मनोज भाई सरपंच की एक दिन में जो वो लोग कामकाज करते हैं उसका इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है, इसको पढ़ना है। डेट है 26 तारीख 10वां महीना 2012, थर्सडे। थर्सडे मीन्स गुरुवार। पहले पढ़ते हैं डॉक्टर स्मिता ने क्या काम किया है एक दिन में। Doctor Smita hoisted flag at high school. Doctor Smita hoisted means doctor Smita ने फहराया। क्या फहराया? फ्लैग, झंडा फहराया। कहाँ पर फहराया? At high school, high school में फहराया। होइस्ट का सेकेंड फॉर्म यहाँ पे होस्टेड इस्तेमाल किया गया है। होस्ट मीन्स फहराना होता है। क्या फहराना? झंडा फहराना। सेकंड देखते हैं, Doctor Smita delivered a lecture. Doctor Smita ने एक भाषण दिया। भाषण देना को कहते हैं डिलीवर अ लेक्चर। थर्ड देखते हैं, Doctor Smita operated upon the patient. Doctor Smita ने मरीज का ऑपरेशन किया। चौथा क्या है? Doctor Smita spent an hour with differently abled children. Doctor Smita ने क्या किया? स्पेंट किया मीन्स गुजारा। क्या गुजारा? एन आवर, एक घंटा गुजारा मीन्स एक घंटा व्यतीत किया। किसके साथ किया? विथ डिफरेंटली एबल्ड चिल्ड्रन, अलग प्रकार से सक्षम बच्चों के साथ में, मीन्स कुछ अपाहिज बच्चों के साथ में। जैसे कि बच्चे, कुछ बच्चे को कम दिखता है आंखों से, कुछ बच्चे को कम सुनाई देता है, कुछ बच्चों के पैर खराब होते हैं। तो इस तरह के अलग-अलग प्रकार के एबल्ड बच्चों के साथ में उन्होंने एक घंटा गुजारा। अब मनोज भाई सरपंच के बारे में जानते हैं, उन्होंने क्या किया एक दिन में। मनोज भाई hoisted flag at the primary school. Manoj भाई जो कि सरपंच हैं, उन्होंने झंडा फहराया प्राइमरी स्कूल पर। और क्या किया? ही डिस्ट्रीब्यूटेड स्वीट्स, उन्होंने मिठाइयाँ बंटवाई। डिस्ट्रीब्यूट का मतलब होता है बंटवाना या बांटना, और डिस्ट्रीब्यूटेड का मतलब होता है बांटा। सेकेंड फॉर्म है डिस्ट्रीब्यूट का डिस्ट्रीब्यूटेड। और क्या किया उन्होंने? इनाग्रेटेड डेयरी, और एक डेयरी का उन्होंने उद्घाटन किया।
Talked with the head teacher about the school progress. और उन्होंने क्या किया? टॉक किया, मीन्स बातचीत किया। किसके साथ किया? विथ द हेड टीचर. वहाँ जो स्कूल था उस स्कूल की जो सबसे बड़ी टीचर थी, मीन्स जो सभी टीचर की हेड थी, सभी टीचर में से सबसे ऊपर थी, जिसके अंडर में सारे टीचर थे, तो उसको कहते हैं हेड टीचर। हेड टीचर से उन्होंने बात की। किसके बारे में बात की? About the school progress, school के विकास के बारे में उन्होंने हेड टीचर से बात की। एक्टिविटी टेन। અહીં મનીષાની બે નોંધો ભેગી થઈ ગયેલ છે। यहाँ पे मनीषा ने दो नोट लिखा था जो आपस में मिक्स हो गई है। જેમાં તેણે ગઈકાલે કરેલા અને આવતીકાલે કરવાના કાર્યની નોંધ છે। जिसके अंदर उसने जो एक दिन पहले किया, जो वो एक दिन के बाद करने वाली थी, उसका उस, उसमें नोट लिखा हुआ था। तो બંને નોંધ અલગ પાડો અને લખો। तो क्या करना है, दोनों ही नोट को अलग-अलग लिखना है, मीन्स अलग करना है पहले और उसके बाद में उसको अलग करके लिखना है। जो बीते हुए कल का है उसको एक साथ लिखना है अलग करके, और जो बचा हुआ फ्यूचर टेंस का मीन्स आने वाले कल का जो काम करने का जो है लिस्ट, उसको अलग करके लिखना है। आइए पहले इस पूरे ही पैराग्राफ को पढ़ लेते हैं, इसका मतलब समझ लेते हैं। ऑन संडे, संडे के दिन, आई विल वेक अप, मैं उठूंगी, एट, कितने बजे, एट, एट ए एम, आठ बजे उठूंगी। संडे को मैं आठ बजे उठूंगी। जब भी कहीं पे समय का इस्तेमाल करना हो, हमको मतलब बताना हो कि आठ बजे, नौ बजे, दस बजे, ग्यारह बजे, इस तरह से, तो उसके पहले हम लगाते हैं प्रीपोजिशन एट। जैसे कि नौ बजे तो एट, नाइन ए एम या नाइन पी एम, इस तरह से। I will prepare my breakfast, मैं तैयार करूंगी माय ब्रेकफास्ट, मेरा नाश्ता, मैं अपना नाश्ता तैयार करूंगी। I woke up at six A M. I के बाद में वॉकअप का इस्तेमाल किया गया है। वॉकअप या वेकअप का सेकेंड फॉर्म है, क्योंकि यह सेकेंड फॉर्म का इस्तेमाल किया गया है, इसका मतलब सीधी सी बात है कि यह सेंटेंस सिंपल पास्ट टेंस का है, मीन्स काम हो गया है पास्ट में। तो इसका मतलब क्या होगा, वेकअप मीन्स होता है जागना, तो वोकअप मीन्स क्या हुआ, जागा। I woke up at six A M, मैं जागी छः बजे, मीन्स मैं छः बजे उठी या जागी।
I will meet my best friend. I will meet, मैं मिलूंगी या मुलाकात करूंगी, माय बेस्ट फ्रेंड मेरे सबसे अच्छे दोस्त से, मैं मेरे सबसे अच्छे दोस्त से मिलूंगी। सोहेल, उसका नाम क्या है? Sohail. Eight ten A M, और कितने बजे मिलूंगी? एट टेन ए एम, दस बजे सुबह में मिलूंगी। टेन के बाद ए एम का इस्तेमाल किया गया है, इसका मतलब कि सुबह के दस बजे है। अगर वहाँ पर टेन पी एम होता तो इसका मतलब कि रात को दस बजे। I left my house at nine A M. I left, मैंने छोड़ दिया या फिर मैं निकल गई। लेफ्ट यह लीव का सेकेंड फॉर्म है। लीव का मतलब होता है छोड़ना या निकल जाना। तो यहाँ पे लीव का सेकेंड फॉर्म लेफ्ट, लेफ्ट इस्तेमाल किया है, इसका मतलब कि यह भी सिंपल पास्ट टेंस का सेंटेंस है। मीन्स ये जो इंसिडेंट है ये पास्ट टेंस का है। I left my house at nine A M, मैंने सुबह के नौ बजे अपना घर छोड़ दिया। इसका मतलब हुआ कि मैं सुबह के नौ बजे अपने घर से निकल गई। I went to the post office. I went, मैं गई। वेंट यह गो का second form is past tense का फॉर्म है। I went, मैं गई, to the post office, post office means डाकघर गई। आई पोस्टेड इन्वेलप, मैंने लिफाफा पोस्ट किया, मीन्स जो खत था उसको पोस्ट किया। आई रिटर्न्ड होम, मैं घर लौट आई। रिटर्न भी या रिटर्न का सेकंड फॉर्म है। We will play chess. We will, will का इस्तेमाल किया है तो आपको समझ में आ जाना चाहिए कि यह फ्यूचर की बात हो रही है। वी विल प्ले, हम खेलेंगे, चेस, हम चेस खेलेंगे। I will take lunch at Sohail's home. I will take lunch, मैं लंच करूंगी। टेक का मतलब लेना भी होता है, टेक का मतलब खाना पीना भी होता है। तो यहाँ पे क्या होगा? आई विल टेक लंच, मैं लंच करूंगी या मैं लंच खाऊंगी। एट सोहेल्स होम, सोहेल के घर पर। I took my breakfast and changed dress. I took my breakfast, मैंने मेरा नाश्ता किया या फिर मैंने मेरा नाश्ता खाया। टुक यह टेक का सेकेंड फॉर्म है। सेकेंड फॉर्म का मतलब होता है पास्ट फॉर्म। सो मैंने अपना नाश्ता किया एंड और चेंज्ड ड्रेस, और मैंने ड्रेस बदल दिया। I reached the school by bus. I reached, मैं पहुंचा, ये भी रीच का सेकेंड फॉर्म है। I reached, मैं पहुंचा, द स्कूल, स्कूल पे, बाई बस, बस से, मैं बस से स्कूल पहुंचा। जब भी आप ट्रैवल करते हैं, मीन्स सफ़र करते हैं, तो जब भी उस वक्त किसी गाड़ी से सफ़र कर रहे होंगे तो उस गाड़ी के नाम के पहले आपको बाई का इस्तेमाल करना है। बाई एक प्रीपोजिशन है, जैसे कि, जैसे कि बस से तो बाई बस, बाइक से बाई बाइक, कार से तो बाई कार, साइकिल से तो बाई बाइसिकल, एरोप्लेन से तो बाई फ्लाइट। तो इस तरह से आपको बाई का इस्तेमाल करना है व्हीकल्स के साथ में। I came back home at 5:30 P M. I came back, मैं वापस आ गई, होम घर पे, एट five thirty P M means साढ़े पाँच बजे शाम को मैं घर वापस आ गई। I will go for a movie. I will go, मैं जाऊंगी, सॉरी वी विल गो, हम जाएंगे, फॉर अ मूवी, एक मूवी के लिए। मूवी मीन्स पिक्चर जो हम देखते हैं। I will return home, मैं घर लौटूंगी, एट सेवन पी एम, शाम को सात बजे। देन उसके बाद I watched TV and played video games with my friends. Then I watched TV, तब उसके बाद में मैंने टीवी देखा, एंड और प्लेड वीडियो गेम्स और वीडियो गेम्स खेली। किसके साथ? विथ माय फ्रेंड्स, मेरे दोस्तों के साथ। इन दी इवनिंग, शाम में, आई टुक डिनर, मैंने डिनर किया, मैंने रात का खाना खाया, विथ माय फैमिली, अपने परिवार के साथ, मेरे परिवार के साथ। आफ्टर डिनर, डिनर के बाद में, डिनर मीन्स रात का खाना। I will read for some time. I will read, मैं पढ़ूंगी, फॉर सम टाइम, कुछ समय के लिए या कुछ समय तक मैं पढ़ूंगी। I went to bed at ten A M. I went to bed, मैं बेड पे गई, एट टेन ए एम, दस बजे सुबह के। वेंट टू बेड का मतलब है सो जाना भी होता है और वेंट टू बेड का मतलब होता है बेड पे गई। वेंट या गो का सेकेंड फॉर्म है, मीन्स पास्ट फॉर्म है। गो टू बेड सो जाना या फिर बेड पे जाना, बिस्तर पे जाना। I went to bed at ten A M, और मैं दस बजे सुबह को सो गई। यहाँ पे होना चाहिए था शाम को। It's okay. सो इसमें आपको क्या करना है, मैं आपको एकदम सिंपल तरीका बता दे रहा हूँ किस तरह से आप इसको पास्ट को और फ्यूचर को अलग करेंगे।
देखिए, इसमें दो टेंस का इस्तेमाल किया गया है। जो इसमें पास्ट टेंस है उसे कहते हैं सिंपल पास्ट टेंस, और जिस फ्यूचर टेंस का इस्तेमाल किया गया है उसे कहते हैं सिंपल फ्यूचर टेंस। तो इसमें जो भी सेंटेंस आपको विल वाला दिख रहा है उस विल वाले सेंटेंस को आपको अलग से छांट लेना है। ऊपर आपको लिखना है सिंपल फ्यूचर टेंस और उसके नीचे जो भी विल वाले सेंटेंस है उसको लिख देना है। और एक तरफ आपको लिखना है सिंपल पास्ट टेंस, मीन्स जो बीता हुआ कल था, कल का जो कामकाज था उसके बारे में। फिर उसके अंदर आपको विल के अलावा जो कुछ बचता है जिसमें सेकेंड फॉर्म का इस्तेमाल किया गया मेन वर्ब का, उसको सारा एक साथ में आपको लिख देना है। वो लिखना कहाँ पे है, नीचे जगह दी गई है, दिखाता हूँ मैं आपको अभी। यहाँ पे जगह दी गई है, ऊपर लिखा है यस्टरडे। यस्टरडे का मतलब है कि बीता हुआ कल, तो मीन्स जो सिंपल पास्ट टेंस के सेंटेंस होंगे वो यस्टरडे के अंदर आएंगे। देखिए एक एग्जाम्पल बना करके दिया है पहले से ही। I woke up at six A M, मैं सुबह छः बजे उठी। और टुमारो, टुमारो का मतलब होता है आने वाला कल, भविष्य वाला कल। ऑन संडे, संडे के दिन I will wake up at eight A M, मैं सुबह आठ बजे उठूंगी। तो इस तरह से आपको ये जो पैराग्राफ दिया हुआ है उसमें जो मिक्सिंग हो गया उसको मिक्सिंग को आपको अलग करके यहाँ पे लिखना है step by step. Activity 11, read the following text. नीचे लिखी हुई चीज़ को पढ़ो। Asma lives in Gandhinagar. Asma Gandhinagar में रहती है। वन डे, एक दिन, her cousin Rizwan came there. One day, एक दिन, हर कजिन उसका चचेरा भाई रिजवान कैम देयर वहाँ पे आया। She went to the bus station to receive him. She went, वह गई, कहाँ गई? To the bus station, bus station पे गई। क्या करने के लिए गई? टू रिसीव हिम, उसको लेने के लिए। किसको लेने के लिए? रिजवान को लेने के लिए। तो आप किसी को लेने के लिए जाते हैं बस स्टेशन या रेलवे स्टेशन तो उसको इंग्लिश में कहते हैं रिसीव। क्या कहते हैं? रिसीव। बच्चों ध्यान में रखना, बहुत ही काम का वर्ड है ये। दे रिटर्न्ड होम, बाद में क्या किया उन्होंने? दे रिटर्न्ड होम, वे घर पे लौटे। Asma opened the door, Asma ने दरवाजा खोला। एंड और आसमा कहती है Rizwan, oh oh welcome, oh what do I see. कहती है ओ वेलकम, बाद में कहती है ओह मीन्स ये क्या हो गया, व्हाट डू आई सी, मैं ये क्या देख रही हूँ। रिजवान कहता है व्हाट इज दिस, यह क्या है? Is this your home Asma? Asma कह रहे तुम्हारा घर है।
आसमा कहती है yes unfortunately it is my home. हाँ, बदकिस्मती से, दुर्भाग्यवश यह मेरा घर है। तो रिजवान कहता है but you can't arrange things like this, only a monkey can do it. But you can't arrange, लेकिन तुम व्यवस्थित नहीं कर सकती हो, थिंग्स चीज़ों को, लाइक दिस इस तरह से, तुम इस तरह से चीज़ों को व्यवस्थित नहीं कर सकती हो। मीन्स वहाँ पर सब कुछ गड़बड़ था या वहाँ पड़ा हुआ था। ओनली अ मंकी, सिर्फ एक मंकी, कैन डू इट, यह कर सकता है, सिर्फ एक बंदर ऐसा कर सकता है। तो आसमा कहती है ओ माय गॉड, अरे मेरे भगवान। The back door was not closed. The back door, back means पीछे या पीछे का, द बैक डोर पीछे का दरवाजा, वॉज नॉट क्लोज्ड बंद नहीं था। I forgot to close it, I forgot मैं भूल गई थी, टू क्लोज इट इसे बंद करना, इसे का मतलब यहाँ पर दरवाजे से है। रिजवान कहता है ओ dear look there on the tree, ओ प्यारे देखो, लुक देखो, देयर वहाँ, ऑन द ट्री पेड़ पर, ओ प्यारे वहाँ पेड़ पर देखो। The lucky monkey is eating your potato chips. The lucky monkey खुश नसीब मंकी, खुश नसीब बंदर, इज ईटिंग खुश नसीब बंदर खा रहा है, योर पोटैटो चिप्स तुम्हारे आलू के चिप्स खा रहा है। आसमा कहती है those chips were for you, वे चिप्स वर थे फॉर यू तुम्हारे लिए, वे चिप्स तुम्हारे लिए थे। सो, इसलिए the monkey is luckier than you, इसलिए बंदर तुम्हारे से अधिक खुशनसीब है, तुमसे ज़्यादा खुशनसीब है। रिजवान कहता है ओके ठीक है, let's rearrange the room in a civilized way. Let's rearrange, आओ फिर से व्यवस्थित कर देते हैं, द रूम रूम को, आओ फिर से रूम को अच्छी तरह से व्यवस्थित कर देते हैं, इन अ सिविलाइज्ड वे सभ्य तरीके से या शरीफों की तरह। सिविलाइज्ड का मतलब होता है सभ्य या फिर शरीफ, तो शरीफों की तरह जिस, जिस तरह घर शरीफों का होता है, सभ्य लोगों का होता है, उस तरह से घर को अरेंज कर देते हैं। आसमा कहती है लेट्स डू इट, आइए करते हैं साथ में, हुप हुप।
इस पिक्चर को ध्यान से देखिए स्टूडेंट, ऊपर क्या लिखा हुआ है? Before the monkeys entry. Before means पहले, मंकीज मीन्स बंदर के, एंट्री मतलब आना, बंदर की एंट्री से पहले या बंदर के आने से पहले घर इस तरह से अरेंज था। सभी चीज़ें अपनी सही जगह पे पहले से फर्स्ट क्लास थी, क्योंकि उसको आसमा ने अरेंज किया था अच्छी तरह से। लेकिन बाद में क्या हो जाता है, आइए देखते हैं, आगे पढ़ते हैं और जानते हैं अब क्या हो गया है उनके घर में। लेट्स रीड, आइए पढ़ते हैं। What did the monkey do? Monkey ने क्या किया, देखते हैं। The monkey entered the room. The monkey entered, monkey ने एंट्री की। द रूम, रूम में, मीन्स बंदर ने रूम में प्रवेश किया। स्टूडेंट्स, एंटर के बाद में किसी भी प्रीपोजिशन का इस्तेमाल नहीं होता है। जैसे कि आपको सेंस ऐसा आ रहा होगा कि रूम में प्रवेश किया तो में के लिए इनका इस्तेमाल करना चाहिए, यहाँ पे एंटर इन होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे इन इस्तेमाल नहीं किया है क्योंकि एंटर के बाद में में सेंस के लिए, में शब्द के लिए इनका इस्तेमाल नहीं करते हैं, सिर्फ एंटर के बाद उस जगह का नाम लिख देते हैं। ओके स्टूडेंट्स, आगे बढ़ते हैं। It scattered all the things. It scattered, उसने फैला दी, उसने बिखरा दी। ऑल द थिंग्स, सभी चीजें। The table fan is on the cot. The table fan means जो फैन टेबल पे चलता है, इज ऑन द कॉट, पलंग पर है। It was on the table, वो पहले कहाँ पे था? It was on the table, वह टेबल पे था। नियर द कॉट, और वो जो टेबल था कहाँ पे था? नियर द कॉट, और वह टेबल चारपाई के, पलंग के पास में था। कॉट मीन्स चारपाई या पलंग। The monkey broke the study lamp and tore the book. The monkey broke the study lamp, monkey ने ब्रोक कर दिया मीन्स मंकी ने तोड़ दिया। क्या तोड़ दिया? स्टडी लैंप, पढ़ाई करने का जो लैंप होता है, जो बत्ती होता है बिजली से चलने वाला, उसको तोड़ दिया। ब्रोक यह ब्रेक का सेकेंड फॉर्म है। ब्रेक मीन्स तोड़ना, ब्रोक मीन्स तोड़ा। एंड और टोर द बुक, और किताब को फाड़ दिया। टोर यह टीयर का सेकेंड फॉर्म है, मीन्स पास्ट फॉर्म है। टीयर मतलब होता है फाड़ना, टोर मतलब होता है फाड़ा, फाड़ी या फाड़े।
The monkey took out shoes from the shoe stand and threw them out. The monkey took out, monkey ने निकाला, कहाँ से निकाला? फ्रॉम द शू स्टैंड, जूते रखने का जो स्टैंड था वहाँ से निकाला। क्या निकाला? शूज, जूते निकाले। तो मंकी ने बाहर शूज स्टैंड में से शूज को निकाला, जूते के स्टैंड में से जूते को निकाला। टुक आउट या टेक आउट का सेकंड फॉर्म है। टेक आउट मीन्स निकालना और टुक आउट मीन्स निकाला। एंड और थ्रू देम आउट, और उनको बाहर फेंक दिया। थ्रू यह थ्रो का सेकंड फॉर्म है। The monkey threw the statue on the floor. Monkey ने मूर्ति को फ्लोर पे फेंक दिया। फ्लोर का मतलब फर्श, फर्श पे फेंक दिया। स्टैच्यू मीन्स मूर्ति। It was in the corner, और यह मूर्ति कहाँ पे थी? It was in the corner, वह कोने में थी। द कपबोर्ड वॉज क्लोज्ड, अलमारी बंद थी। But now it is open, now it is open, अब यह खुली है। The monkey put the flowers vase on the sofa. Monkey ने फूलदानी को सोफा पे रख दिया, फूलदानी जिसके अंदर फूल रखे जाते हैं। It was on the stool, और यह पहले कहाँ पे था? यह फ्लावर वास स्टूल पे था। All the chairs were upside down, सभी कुर्सियाँ कैसी थी? अपसाइड डाउन। मीन्स अगर आप चेयर को सही पोजीशन में रखेंगे, सही तरीके से रखेंगे, तो जो उसका ऊपरी हिस्सा होता है जिसे कहते हैं अपसाइड, मतलब कि ऊपर का हिस्सा अपसाइड, उस वो चला गया नीचे, तो क्या हो गया? अपसाइड अब डाउन हो गया। मीन्स जो ऊपर का साइड था वो उसे अपसाइड कहते हैं। अब उसको पलट दिया तो अपसाइड चला गया नीचे की साइड, मतलब कि अपसाइड डाउन हो गया। मीन्स चेयर उल्टी हो गई। चेयर जब उल्टी होती है तो उसको कहते हैं अपसाइड डाउन। तो सभी चेयर्स क्या थी? अपसाइड डाउन थी, मीन्स उल्टी पड़ी हुई थी। सो स्टूडेंट्स, रूम पहले कैसा था आपने पिक्चर में देखा अच्छी तरह से, कौन सी चीज़ कहाँ पे रखी हुई थी और अब कौन सी चीज़ कहाँ पे जा चुकी है, आपको यह पैराग्राफ पढ़ने के बाद समझ में आ गया होगा। तो नीचे एक आपको पिक्चर दिया होगा, उस पिक्चर्स को आप अच्छी तरह से ड्रॉ करना है उसके हिसाब से, जिस हिसाब से इसे बताया गया है कौन सी चीज़ कहाँ पे पहुँच गई है, तो इस हिसाब से आपको यह पिक्चर ड्रॉ करना है।
Now complete the following picture. अब नीचे दिए गए चित्र को पूरा करना है। इस पे क्या लिखा हुआ है? After the monkeys visit, monkey के आने के बाद। अब मंकी के आने के बाद क्या हालत थी कमरे की, आप लोगों ने ऊपर पैराग्राफ के अंदर पढ़ा है, तो उसी हिसाब से आपको इस चित्र को, इस पिक्चर को ड्रॉ करना है। आई होप स्टूडेंट्स ये आप लोग ज़रूर कर लेंगे आसानी से। अगर आपकी ड्राइंग अच्छी है तो आप काफ़ी आसानी से कर सकते हैं। हम बढ़ते हैं आगे। एक्टिविटी ट्वेल्व, बारह नंबर की एक्टिविटी देख, देखते हैं हम। તમે પણ ફ્લાઇંગ બાઇસિકલ જેવું સાધન બનાવવા ઈચ્છતો હશો ને? आपको भी उड़ने वाली साइकिल जैसी कोई साधन बनाने का मन करता होगा। તેનું ચિત્ર અહીં દોરો। उस चीज़ का यहाँ पे पिक्चर आपको ड्रॉ करना है जिस चीज़ को आपको बनाने का मन करता है। તેના ભાગોના નામ અંગ્રેજીમાં લખો। और उस चीज़, उस व्हीकल जो गाड़ी आप बनाना चाहते हैं, उस गाड़ी के जो पार्ट्स हैं, जो उनके अंग है मीन्स भाग है, उनका नाम आपको इंग्लिश में लिखना है। તેમાં તમે કયો વૈજ્ઞાનિક નિયમ અપનાવ્યો તે પણ નોંધો। और उस व्हीकल के अंदर जो आपने बनाई है या बनाना चाहते हैं, उसके अंदर आपने विज्ञान का मीन्स वैज्ञानिक का कौन से नियम, कौन से प्रिंसिपल का आपने इस्तेमाल किया है, उसको भी यहाँ पे आपको लिखना है। सो यहाँ पे आप उड़ती हुई साइकिल का पिक्चर बना सकते हैं। सो स्टूडेंट्स ये ड्राइंग भी आप अच्छी तरह से बना सकते।